नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे ketoconazole tablet के बारे में। ये जो टैबलेट है दोस्तों, कुछ खास प्रकार के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्टर इसको लिखते हैं। बात करें तो ये जो कीटोकोनाजोल है, दवाई का मूल नेम है, मेडिकल स्टोर पे ये कुछ अपने पॉपुलर ब्रांड्स नेम से बिकती है। जैसे कि बात करें अगर हम तो ketocip tablet के नाम से ये आपको इजीली मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों fungicide tablet के नाम से भी मिल जाती है। बात करें तो ये जो टैबलेट है ये 100 mg और 200 mg की अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। इस दवा के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को पूरा देखें, जैसे कि ये दवा आखिरकार है क्या, कैसे काम करती है, किस किस प्रकार के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्टर इसको लिखते हैं। इसके अलावा बात करेंगे कैसे लेना है, कितना डोज लेना है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहें। बात करें दोस्तों कि ये जो दवा है ये आखिरकार है क्या और कैसे काम करती है, तो दोस्तों ये जो दवा है ये basically azole anti fungal class की दवाई है। और ये करती क्या है, ये जो फंगस होता है उसकी ग्रोथ को स्टॉप कर देती है, जिससे जो फंगस होता है वो मर जाता है। ये बेसिकली उसकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है दोस्तों उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, नष्ट कर देता है, जिससे जो फंजाई होता है वो मर जाता है और आपका इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में कि किन किन समस्याओं में इसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको शुरुआत में ही बता दूं, इस दवा के साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा हैं, इसलिए ये जो ketoconazole है इसकी क्रीम, लोशन वगैरह आते हैं जो ज्यादातर डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, टैबलेट ज्यादातर रिकमेंड नहीं की जाती है। बात करें तो दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग सिस्टमिक फंगल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए डॉक्टर करते हैं। बात करें कुछ प्रकार के इन्फेक्शन की, तो जैसे कि अगर आपके माउथ या फिर गले से रिलेटेड किसी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन हो जाता है और नहीं जा रहा है, तो वहां पर अगर डॉक्टर बेहतर समझेंगे तो ये दवाई आपको वहां पर लिख सकते हैं। इसके अलावा महिलाओं के प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड इन्फेक्शन है तो वहां पर भी जो है इसका उपयोग डॉक्टर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो है आपके अदर बॉडी पार्ट्स में इन्फेक्शन है तो वहां पर भी डॉक्टर इसको रिकमेंड कर सकते हैं। जैसे कि कई बार क्या होता है, लोगों के नाखून हाँ जो है हाथ की उंगलियों के नाखून या फिर पैर की उंगलियों के जो नाखून हैं उनमें फंगल इन्फेक्शन लग जाता है, जिससे नाखून खुरखुरे भुरभुरे हो जाते हैं, काले काले हो जाते हैं, तो वहां पर भी डॉक्टर इसको आपको दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ कंडीशंस मैं आपको बताता हूं, जैसे कि ब्लास्टोमाइकोसिस में इसका उपयोग करते हैं, सिस्टमिक फंगल इन्फेक्शन। इसके अलावा हिस्टोप्लाज्मोसिस में इसका उपयोग डॉक्टर करते हैं।
इसके अलावा जो है दोस्तों क्रोमोमाइकोसिस, ये कुछ कंडीशंस हैं जिनमें इस टैबलेट का उपयोग डॉक्टर करते हैं। लेकिन दोस्तों जब डॉक्टर आपके शरीर में इसके फायदे ज्यादा पाएंगे तभी इस दवाई को आपको रिकमेंड करेंगे, क्योंकि इसके साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा हैं। तो ये हैं दोस्तों इसके उपयोग जो कि मैंने आपको बता दिए। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको आपको किसी दूसरी कंडीशन में भी दें। बात कर लेते हैं कैसे लेना रहता है, कितना डोज लेना रहता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अडल्ट्स का डोज मैं बता रहा हूं। इनिशियली दोस्तों जो है 200 mg जो वाली जो टैबलेट है वो दिन में एक बार जो है लेने की सलाह देते हैं और जरूरत पड़ने पर जो है इसको दिन में दो बार भी डॉक्टर आपको दे सकते हैं। वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं और दोस्तों बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसमें काफी ज्यादा साइड इफेक्ट हैं इसके। बात करें दोस्तों तो इसमें आपको मतली जैसा फीलिंग आना या फिर उल्टियां होना, साथ ही साथ आपके पेट में दर्द महसूस हो सकता है ये दवा लेने के बाद। आपके जो लीवर के एंजाइम्स हैं वो बढ़ जाना, साथ ही साथ आपके शरीर पे इचनेस वगैरह होना, रैशेज निकलना, डायरिया की समस्या हो जाना, आपका जो लीवर फंक्शन टेस्ट है वो एबनॉर्मल हो जाना। इसके अलावा भी दोस्तों इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखाई दे तो फर्दर इस दवाई को नहीं लेना है, साथ ही साथ आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है। लास्ट में एक ही बात मैं आपको कहूंगा कि इस दवा के साइड इफेक्ट काफी ज्यादा हैं, इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के ये दवा बिल्कुल भी उपयोग ना करें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो ketoconazole tablet के बारे में। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।